Hello everyone, welcome to study time with new informative video. Uttar Pradesh Vidhan Parishad से आरओ एआरओ इसकी जो वैकेंसी आई थी एवं अन्य पदों के लिए जो भर्ती आई थी, तो इसका प्री हुआ, मेंस हुआ, सॉरी मेंस के लिए फॉर्म भरवाए गए, प्री का रिजल्ट वगैरह आया और कितनी जल्दी ये प्रक्रिया हुई वो आप सभी अच्छे से जान रहे हैं। तो अब बच्चे लगातार पूछ रहे थे कि सर इसका जो मेंस है वो कब तक होगा, क्या ये जनवरी के कुछ फर्स्ट वीक में हो जाएगा, सेकंड वीक में हो जाएगा। लगातार बच्चे कमेंट के माध्यम से पूछ रहे थे कि आखिर इसका मेंस है वो होगा कब। तो आप देख ही रहे हैं कि ये भर्ती आई थी तो किसी ने ये नहीं सोचा था कि इतनी जल्दी ये सारे एग्ज़ाम करवा लेंगे, मतलब प्री इतनी जल्दी करवा लेंगे और उसका रिज़ल्ट भी निकाल के और सारी चीज़ इतनी जल्दी करवा देंगे। जैसे ही इसका नोटिफिकेशन आया, डेट ख़त्म हुई फॉर्म भरने की और 10-15 दिन के बाद की डेट दे दी कि 22 तारीख को आपका प्री का एग्ज़ाम है। तो बच्चे एकदम से घबरा गए कि अरे इतनी जल्दी कौन एग्ज़ाम लेता है, और बच्चे यही कि अरे अभी तो तैयारी नहीं हुई, तैयारी नहीं हुई। तो कोई आपको तैयारी का मौका नहीं देगा कि आप ये फॉर्म आया है अब बेटा आप बैठ के 4 महीने तैयारी कर लो। ये सब यूपी ट्रिपल एस सी में होता है। अगर आपको ऐसा कुछ करना है तो यूपी ट्रिपल एस सी के फॉर्म भरा करिए। आपको पहले ही बताया गया था कि उत्तर प्रदेश विधान परिषद विधानसभा से वैकेंसी आने की देर रहती है, लेकिन इनकी प्रक्रिया जो है वो बहुत जल्दी हो जाती है। तो वैसे ही इस उसके अनुरूप इन्होंने अपना काम भी किया। वैकेंसी जैसे ही आई और 22 तारीख को इन्होंने एग्ज़ाम करवा लिया, रिजल्ट निकाल दिया और अभी मेंस के फॉर्म भरे जा रहे हैं और 30 तारीख उसकी अंतिम तिथि है। फॉर्म भरने की नहीं है, डॉक्यूमेंट्स भी भेजने हैं आपको, आप सभी अच्छे से जानते हैं। तो जो बच्चे क्वालिफाई कर गए प्री में तो उन्हें तैयारी की अब ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि 85% के लगभग कट ऑफ गई है। तो इतना मार्क्स लाना है ना कोई कम, कम बात नहीं है, है ना, कि ऐसा नहीं कि, कि अंधे में आ गए हैं। तो आपकी तैयारी अच्छी खासी है। वहाँ 50-50 नंबर का था, यहाँ 140 नंबर का जीएस, 60 नंबर का आपसे हिंदी पूछा जाएगा। तो तैयारी आपकी अच्छी है, बस आपको थोड़ा सा रिवीजन की ज़रूरत है। अब बात है कि आखिर इसका मेंस कब तक होगा, क्या तैयारी के लिए टाइम मिलेगा? तो तैयारी के लिए आपके पास बहुत टाइम है, अभी भी आपके पास लगभग एक महीना है, आप अपना लगे रहिए, है ना। आपको वैसे भी रिवीजन करना है, तैयारी तो आपकी अच्छी है, तभी तो आपने क्वालिफाई किया प्री, वरना किसी की हिम्मत है कि ऐसे क्वालिफाई कर जाए, है ना, वो भी विधान परिषद विधानसभा में, जहाँ कट ऑफ देख रहे हैं आप 80% 85% जा रही है। तो आप समझ सकते हैं कि आपने पढ़ा है तभी आप क्वालिफाई किए। अब आपको तैयारी की नहीं बल्कि रिवीजन की ज़रूरत है। तो अभी आपके पास एक महीने का टाइम है, तो अगर आपने फॉर्म वगैरह भर दिया है तो बस आप अपने रिवीजन रिवीजन में लगे रहिए। और इसका जो मेंस की बात है कि आखिर होगा तो कब तक होगा, तो देखिए 15 से 20 जनवरी के बीच में आपका जो मेंस है लगभग यहीं पे हो जाएगा। अब आप सोच रहे हैं कि मैं एग्जैक्ट डेट बता दूं कि 17 जनवरी को ये एग्ज़ाम होगा या 24 जनवरी को होगा, तो एग्जैक्ट एग्जैक्ट जो डेट है वो किसी को पता नहीं होती है, ठीक है। पता होती भी है तो कोई एग्जैक्ट बताएगा भी नहीं, ठीक है। तो जो आपको एक डेट है, एक्सपेक्टेड डेट है, वो बता दी गई है कि 20 जनवरी के आसपास आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो आप ये मान के चलिए 15 जनवरी, 20 जनवरी, और आपके पास एक महीने का टाइम है। आप बढ़िया से रिवाइज करते रहिए, तैयारी आपकी वैसे भी बहुत अच्छी है। सो थैंक यू। जो भी बच्चे पूछ रहे थे, लगातार पूछ रहे थे कि मेंस कब होगा, मेंस की डेट कब है, तो मेंस 20 जनवरी के आसपास आपका हो जाएगा और अभी भी आपके पास एक महीना है, अच्छे से रिवीजन करते रहिए। Best of luck, thank you. मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि सरकारी नौकरी से संबंधित सभी अपडेट यहाँ पर समय-समय पर मिलती रहती है। Thank you. और अभी भी आपकी कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ सकते हैं। Thank you.